स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Geometrical Isomerism, Geometrical isomers कैसे फाइंड करते हैं कि किसी कॉम्प्लेक्स के कितने Geometrical आइसोमर होंगे, इसकी ट्रिक्स की बात करेंगे। इससे पिछले वीडियोस में हम लोग, हम लोगों ने square planar Complexes और Octahedral Complexes के Geometrical आइसोमर्स की बात कर चुके हैं। तो अब आपके सामने यहाँ पर देखिए coordination number 4 square planar Complexes के कुछ Geometrical आइसोमर्स हैं, जो कुछ फॉर्मूले हैं और उनके Geometrical आइसोमर्स का नंबर है जो हम डिस्कस कर चुके हैं। इसी तरह से Octahedral में भी देखिए एक लिस्ट है और इसमें फॉर्मूलेज हैं, फॉर्मूला है और इन फॉर्मूला के सामने इनके Geometrical आइसोमर्स कितने होंगे वो लिखे हुए हैं। ये सब हमने डिस्कस किया हुआ है कि इसमें Geometrical आइसोमर्स होते नहीं हैं, इसमें दो होते हैं सिस और ट्रांस, इसमें तीन होते हैं। अब ये होते कैसे हैं, एक्चुअल में पता कैसे करते हैं कि किसी कॉम्प्लेक्स के कितने Geometrical आइसोमर बनेंगे और कौन-कौन से होंगे, इसके ट्रिक हम लोग, हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। इसी तरह से Octahedral Complexes में, में, में भी आप देख सकते हैं, जब छह के छह लिगेंड अलग हो, M A B C D F, छह के छह लिगेंड यहाँ पे अलग हैं Octahedral कॉम्प्लेक्स में, तो यहाँ पर पंद्रह Geometrical आइसोमर बनेंगे। यदि हमने दो लिगेंड सेम कर दिए ए टू, बाकी चार लिगेंड देखिए अलग हैं, तो नौ होंगे Geometrical आइसोमर। यदि हमने तीन लिगेंड सिमिलर कर दिए और तीन लिगेंड डिफरेंट है A three B C D, तो यहाँ पर चार Geometrical आइसोमर होंगे। यदि इस तरह का फॉर्मूला है A two B two C two, तो यहाँ पर पाँच Geometrical आइसोमर होंगे। तो ये Geometrical आइसोमर का नंबर किस तरह से निकालते हैं, इसी की हम लोग आज ट्रिक डिस्कस करने वाले हैं। तो ये है आपके सामने वो ट्रिक। सबसे पहले हम लोग square planar कॉम्प्लेक्स की बात करते हैं। ये जो कॉम्प्लेक्स है एम ए थ्री बी, यह कोई Geometrical Isomerism शो नहीं करता। इसका पता है हमें कैसे चलेगा, हम इसके जो चार लिगेंड्स हैं, तीन ए और एक बी, जो लिगेंड्स हैं, इनको पॉसिबल अरेंजमेंट्स यहाँ पर लिखेंगे। तो हम लिख सकते हैं कि ए के ऑपोजिट में ए है और ए के ऑपोजिट में बी है। इस तरह का हमने एक ये अरेंजमेंट लिखा है इसका कि ये, ये वाला कॉम्प्लेक्स होगा। अब आप देखिए आपके पास दूसरा यहाँ अरेंजमेंट लिखने के लिए है ही नहीं, ए के ऑपोजिट ए आपको करना ही पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर तीन ए लिगेंड है। तो इस कॉम्प्लेक्स के लिए एक ही ज्योमेट-, एक ही अरेंजमेंट पॉसिबल है, दूसरा अरेंजमेंट पॉसिबल ही नहीं है, इसलिए यह कॉम्प्लेक्स Geometrical आइसोमर, Isomerism शो नहीं करता। इस तरह से A two B two, M A two B two जो फॉर्मूला है उसके दो अरेंजमेंट हम लोग लिख सकते हैं। पहला अरेंजमेंट मैंने लिखा है ए ए, यानी कि ए के ऑपोजिट ए और बी के ऑपोजिट बी। दूसरा हम लोग लिख सकते हैं ए के ऑपोजिट बी और ए के ऑपोजिट बी। तो इस तरह से हम लोग ये दो पॉसिबल अरेंजमेंट है। अब आप देखिए तीसरा इसमें अरेंजमेंट पॉसिबल है ही नहीं। आप क्या करेंगे, ए के ऑपोजिट बी करेंगे तो वो इससे सेकंड वाले से मैच हो जाएगा, आप ए के ऑपोजिट ए करेंगे तो वो फर्स्ट वाले से मैच हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर तीसरा अरेंजमेंट, अरेंजमेंट है ही नहीं, यहाँ पे दो ही पॉसिबल अरेंजमेंट है, इसलिए यहाँ पर दो ही Geometrical आइसोमर इस फॉर्मूले के बनते हैं। ये देखिए एक सिस है और एक ट्रांस है।
इसी तरह ये जो फॉर्मूला है M A B C D, जिसमें चारों ही लिगेंड square planar Complexes के अलग-अलग हैं। यहाँ पर हम देखिए कॉम्बिनेशंस बनाते हैं। हमने पहले ए के ऑपोजिट बी दिया तो जाहिर सी बात है अब दो ही लिगेंड बचे हैं तो सी के ऑपोजिट डी हो जाएगा। अब हमने ए के ऑपोजिट सी दे दिया तो बी के ऑपोजिट डी हो जाएगा। अब ए के ऑपोजिट डी दे दिया तो सी के ऑपोजिट बी हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर केवल तीन ही अरेंजमेंट पॉसिबल है। आप यदि चौथा कोई भी अरेंजमेंट लिखेंगे वो इन तीनों में से ही कोई सा एक होगा, वो अलग नहीं होगा। तो इस तरह से तीन अरेंजमेंट पॉसिबल होने की वजह से इसके Geometrical आइसोमर हुए तीन। इसी तरह से हम Octahedral Complex में देखते हैं M A two B two C two, इसके पाँच Geometrical आइसोमर हैं। देखते हैं किस तरह से पाँच होंगे। हमने जो सबसे पहला अरेंजमेंट लिया है वो है ए के ऑपोजिट ए, बी के ऑपोजिट बी और सी के ऑपोजिट सी, क्योंकि दोनों ही तीनों ही लिगेंड का की संख्या यहाँ पर कितनी है, दो दो है। तो यहाँ पर ये हमारा पहला अरेंजमेंट हो गया। अब हम क्या करेंगे, दूसरे अरेंजमेंट में हमने रखा तो ए को तो ए के ऑपोजिट रखा है, लेकिन इनको हमने एक्सचेंज कर दिया। ध्यान से देखिए जहाँ मेरा कर्सर है, ए के ऑपोजिट हमने ए रखा है लेकिन सी के ऑपोजिट बी कर दिया, और यहाँ भी सी के ऑपोजिट बी ऑटोमेटिक हो गया क्योंकि लास्ट में एक सी और एक बी ही बचता है। तो ये दो पॉसिबल अरेंजमेंट हो गए जब हमने ए के ऑपोजिट ए रखा। अब हम क्या करेंगे, ए के ऑपोजिट बी रखते हैं। ये देखिए हमने रखा ए के ऑपोजिट बी, तो ए के ऑपोजिट बी रखा तो यहाँ भी क्या हुआ, एक ए के ऑपोजिट सी हो गया और एक सी के ऑपोजिट बी हो गया। तो इस तरह से यह तीसरा पॉसिबल अरेंजमेंट है। अब हम ए के ऑपोजिट बी ही रखेंगे अगले इसमें। ये देखिए इस अरेंजमेंट में हम ए के ऑपोजिट क्या रखेंगे, बी ही रखा है हमने जैसा कि तीसरे में था। लेकिन अब जो बाकी बचे हुए लिगेंड हैं, एक ए बचा है, एक बी बचा है और दो सी बचे हैं, तो हम हमारे पास यहाँ जो हमने किया, यहाँ ए के साथ सी कर दिया, एक सी को ए के साथ ऑपोजिट कर दिया और एक सी को बी के ऑपोजिट कर दिया। यहाँ हमने क्या किया, दोनों ए बी को एक साथ ले लिया और दोनों सी सी को एक साथ ले लिया। तो यह चौथा पॉसिबल अरेंजमेंट हो गया। अब जो लास्ट बचता है जिसमें हम बी और बी एक साथ रख सकते हैं, तो हमने यहाँ पर ए के ऑपोजिट सी रखा, इस ए के ऑपोजिट भी सी रखा और बी भी एक साथ रखा। तो इस तरह से ये पाँच कुल अरेंजमेंट है। आप छठा यदि कोई भी अरेंजमेंट पॉसिबल अरेंजमेंट यहाँ लिखेंगे वो इन पाँच में से ही मैच हो जाएगा। इसलिए अधिकतम अरेंजमेंट की संख्या यहाँ पर पाँच है। इसलिए यहाँ पर Geometrical आइसोमर कितने हुए इसके, पाँच। इस तरह से एक फॉर्मूला और लेते हैं, आपको ज्यादा समझ में आ जाएगा। A three B C D, तो यहाँ पर तीन ए लिगेंड हैं, बी सी डी एक एक लिगेंड है। तो यहाँ पर जो हमने अरेंजमेंट रखा है देखिए, ए के ऑपोजिट ए रखा, अब यहाँ पर एक जो ए लिगेंड बच गया उसके ऑपोजिट बी रखा और सी के ऑपोजिट डी रखा। अब वापस ए के ऑपोजिट ए, अब जो दूसरा ए लिगेंड बच गया उसके ऑपोजिट हम बी नहीं रख सकते क्योंकि वो हम यहाँ रख चुके हैं। अब हम इसके ऑपोजिट सी रखेंगे तो ऑटोमेटिकली बी के ऑपोजिट डी हो जाएगा। तो इस तरह से यह अब ए के ऑपोजिट ए में एक अरेंजमेंट और पॉसिबल है, जहां मेरा कर्सर है वहां देखिए ए के ऑपोजिट हमने ए रखा और यहाँ हमने इन दोनों अरेंजमेंट्स में ए के ऑपोजिट बी हम ले, ले चुके हैं, ए के ऑपोजिट सी भी हम ले चुके हैं, तो अब हम ले रहे हैं ए के ऑपोजिट डी और बचा वो है सी के ऑपोजिट बी। तो ये तीन अरेंजमेंट हो गए। अब चौथा अरेंजमेंट ये देखिए, तीनों जो ए लिगेंड है उनको हम अलग-अलग कर देते हैं, ए के ऑपोजिट डी, ए के ऑपोजिट सी और ए के ऑपोजिट बी। तो इस तरह से ये टोटल चार पॉसिबल अरेंजमेंट हो गए। आप कोई भी पांचवा अरेंजमेंट नहीं लिख सकते। तो इस तरह से यह जो फॉर्मूला है M A three B C D, इसके चार Geometrical Isomers होते हैं। अब उम्मीद करता हूं कि आपको यह ट्रिक समझ में आ गई होगी जिसमें हम लोग लिगेंड्स की पेयरिंग करते हैं और पेयरिंग करके पॉसिबल अरेंजमेंट्स बनाते हैं। जितने यूनिक अरेंजमेंट बन जाते हैं उतने ही उनके आइसोमर होते हैं। और यदि किसी कॉम्प्लेक्स का एक ही अरेंजमेंट पॉसिबल है, इसका मतलब वह Geometrical आइसोमर शो नहीं करता। Thank you, thank you very much.